आज मैं आपको भगवान बुद्ध की धरती कुशीनगर की यात्रा करवाऊंगी और मेरा दावा है कि आज तक आपने कुशीनगर को इतनी गहराई से नहीं देखा होगा और सुना होगा। मैं आज आपको भगवान बुद्ध से जुड़े कुशीनगर के वह सभी रहस्य को बताऊंगी जो इतिहास के पन्नों में अब तक दबा हुआ है। दोस्तों, कुशीनगर के इतिहास में भगवान बुद्ध से बड़ा शायद कुछ भी नहीं है, इसीलिए चलिए इस मंदिर में भगवान बुद्ध को समझना शुरू करते हैं। भगवान बुद्ध के प्रमुख तीर्थ स्थानों में कुशीनगर का यह मंदिर मुख्य माना जाता है, क्योंकि भगवान बुद्ध को यहीं पर परिनिर्वाण प्राप्त हुआ था। यह जिस मंदिर को आप देख रहे हैं वह भगवान बुद्ध विश्राम अवस्था में यानी नींद की अवस्था में सोए हुए हैं। इसी स्थान पर भगवान बुद्ध को परिनिर्वाण की प्राप्ति हुई थी, जिसके बाद वह तथागत कहलाए। जो लोग परिनिर्वाण का मतलब नहीं जानते हैं उन्हें मैं बता दूं कि परिनिर्वाण एक संस्कृत शब्द है और इसका अर्थ होता है मुक्ति या अंतिम मृत्यु। मतलब जब कोई इंसान अपने देह को त्याग कर सदा के लिए अनंत लोक में विलीन हो जाता है तो उसे परिनिर्वाण कहते हैं। इसलिए महात्मा बुद्ध ने जब अपने शरीर को त्याग दिया और वो अनंत लोक में चले गए तो इसी प्रक्रिया को बौद्ध धर्म में परिनिर्वाण कहा गया। आइए आपको इस मंदिर के अंदर ले चलते हैं और बताते हैं इस मंदिर के अंदर रखी मूर्ति का क्या महत्व है और इसका आकार कितना है। दोस्तों, आप भगवान बुद्ध की यह जो मूर्ति देख रहे हैं वह पत्थर की बनी हुई है और इस पर सोने की परत चढ़ाई गई है। भगवान बुद्ध की यह लेटी हुई प्रतिमा की लंबाई 6.10 मीटर लंबी यानी लगभग 20 फीट लंबी है। इस प्रतिमा को जब आप देखेंगे तो मन में एक आकर्षण का भाव पैदा होगा। हम इसी भाव को बुद्धम शरणम गच्छामि भी कहते हैं। भगवान बुद्ध की इस मूर्ति को देखने के लिए पूरी दुनिया से लोग यहाँ आते हैं, जिसमें बौद्ध धर्म के लोग तो होते ही हैं, लेकिन अन्य धर्मों के लोग भी भारी संख्या में यहाँ पर आते हैं। जब हमने कई अन्य धर्मों के लोगों से यहाँ आने का उद्देश्य जानना चाहा तो उन्होंने कहा कि हमारे अपने धर्म में आस्था तो खूब है, लेकिन हमें भगवान बुद्ध से त्याग और समर्पण सीखने को मिलता है और यही हमें आकर्षित करता है कुशीनगर के मंदिर की तरफ। यहाँ पर भगवान बुद्ध की लेटी हुई इस मूर्ति को देखकर मन में शांति मिलती है और यह शांति पूरी दुनिया को यहाँ आकर्षित करती है। दोस्तों, भगवान बुद्ध की चर्चा अभी खत्म नहीं हुई है, समझिए अभी तो ये शुरुआत है। चलिए मैं आपको भगवान बुद्ध के अंतिम समयों के बारे में कुछ जानकारी देती हूँ। दोस्तों, भगवान बुद्ध की मृत्यु 80 वर्ष की अवस्था में हुई, यह तो आपको पता ही होगा, लेकिन कुछ लोग ये भी कहते हैं कि भगवान बुद्ध की मृत्यु अपने अंतिम भोजन की वजह से हुई थी, जो उन्होंने एक लोहार के यहाँ किया था।
आज मैं उसी के बारे में बताऊंगी कि भगवान बुद्ध ने उस समय भोजन को लेकर क्या कहा था। दोस्तों, लगभग चार सौ बयासी ईस्वी की बात है। पावा नामक गांव जो वर्तमान समय में पडरौना कहलाता है, यहीं पर कुंडा नाम के एक लोहार ने भगवान बुद्ध को और उनके अनुयायियों को अपने यहाँ भोजन पर आमंत्रित किया और भगवान बुद्ध ने भी उस निमंत्रण को स्वीकार किया और उसके बाद उस लोहार के यहाँ भोजन करने भी गए। उस लोहार ने एक आम की बगिया में भगवान बुद्ध सहित सभी अनुयायियों को बैठाया और उनको भोजन परोसा। भोजन में उन्हें मीठे चावल, रोटी व मद्धव दिए, जिसे अंग्रेजी में पोर्क भी कहते हैं। बुद्ध ने मीठे चावल और रोटी तो औरों को दिलवा दिए, पर मद्धव इसलिए किसी को नहीं दिया क्योंकि उन्होंने समझ लिया था कि यह कोई अन्य पचा नहीं सकेगा। स्वयं उन्होंने भी जरा सा खाया, शेष वहीं जमीन में गड़वा दिया। इसको खाते ही भगवान बुद्ध बहुत बीमार हो गए और बीमारी की अवस्था में ही भगवान बुद्ध उस जगह से अपने शिष्यों के साथ कुशीनगर चले आए। लेकिन भगवान बुद्ध को अपने शिष्यों के माध्यम से पता चला कि कुछ लोग कुंडा को बहुत बुरा भला कह रहे हैं, क्योंकि कुंडा के यहाँ ही भोजन करने के बाद भगवान बुद्ध की तबीयत बिगड़ गई। इसीलिए भगवान बुद्ध ने तब अपने कई अनुयायियों को बुलाया और कहा कि कुंडा को और पूरे गांव को जाकर ये बता दो कि उसका भोजन बहुत मीठा और स्वादिष्ट था, मेरी तबीयत खराब हुई है, इसमें कुंडा का कोई दोष नहीं था। यह बात कहने के कुछ ही दिन बाद ही भगवान बुद्ध अनंत लोक में विलीन हो गए। दोस्तों, आपने वो जगह तो देख ही ली जहां पर भगवान बुद्ध अनंत लोक में विलीन हो गए। अब मैं आपको उस जगह पर ले चलती हूँ जिस जगह को भगवान बुद्ध का मूल मंदिर माना जाता है। दोस्तों, यह है माथा कुआं मंदिर। ये भी कुशीनगर में ही स्थित है। आप कुशीनगर अगर आ रहे हैं तो इस जगह पर जरूर आइए, क्योंकि यहाँ आपको आकर भगवान बुद्ध के नीले पत्थर से बनी 10वीं और 11वीं शताब्दी की मूर्ति देखने को मिलेगी। इस जगह की खुदाई 1876 में कार्नाइल ने कराई थी और इस मंदिर का निर्माण 1927 ईस्वी में कराया गया था, लगभग आज से 100 साल पहले। बताया जाता है कि बौद्ध धर्म के अनुयायी यहाँ पर बैठकर भगवान बुद्ध का ध्यान करते हैं और सृष्टि के उत्थान के लिए प्रार्थना करते हैं। चलिए अब आपको हम उस स्थान पर ले चलते हैं जहां पर ये मान्यता है कि यहां पर चार सौ तिरासी ईस्वी में वैशाख पूर्णिमा के दिन भगवान बुद्ध का अंतिम संस्कार किया गया था और यहाँ पर आज भी भगवान बुद्ध के अंतिम अवशेष मौजूद हैं। इस स्थान को मुकुट बंधन भी कहा जाता है। इसकी ऊंचाई लगभग 50 फीट है। इतिहासकार बताते हैं कि भगवान बुद्ध की मृत्यु के पश्चात पूरे दुनिया भर से लोग इसी जगह पर छह दिनों तक दर्शनों के लिए आते रहे। सातवें दिन शव को जलाया गया। फिर उनके अवशेषों पर मगध के राजा आजात शत्रु, कपिलवस्तु के शाक्यों और वैशाली के लिच्छवियों आदि ने भयंकर झगड़ा हुआ।
जब झगड़ा शांत नहीं हुआ तो द्रोण नामक ब्राह्मण ने समझौता करवाया और भगवान बुद्ध के अवशेष आठ भागों में बांट दिए, जो आठ स्तूप आठ राज्यों में बनाकर अवशेष रखे गए। बताया जाता है कि बाद में अशोक ने उन्हें निकलवाकर चौरासी हजार स्तूपों में बांट दिया था। इतिहासकार ये भी बताते हैं कि वर्तमान समय के कुशीनगर में 1873 में एक बड़ी लड़ाई भी हुई थी। तब यह जगह पूर्ण रूप से खंडहर हो गई थी, लेकिन 1910 में यहाँ खुदाई होनी शुरू हो गई और खुदाई के दौरान बहुत सारा सोना प्राप्त हुआ, जिससे यहाँ के कई मंदिरों का निर्माण कराया गया। इसीलिए यहाँ के मंदिरों को स्वर्ण मंदिर भी कहा जाता है। दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा और अगर आप भी कुशीनगर गए हैं तो हमसे अपना अनुभव ज़रूर साझा करिएगा। चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि मेरी हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे और हमारी मुलाकात हमेशा होती रहे। अपना बेहद ख्याल रखिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।